सफल व्यक्तियों के पास आम लोगों की तरह बड़ी संख्या में दोस्त नहीं होते हैं दोस्तों बुद्धिमान लोग इस मामले में बहुत चालाक होते हैं साइकलोजी के मताबिक जब आप किसी के बहुत ज़ादा करीब हो जाते हैं तब उसके द्वारा भीजे गए मैसेज भी आपको उसी की आवाज में सुनाई देने रखते हैं दोस्तों के आप जानते हैं हमारा चाहने वाला जब हमें इगनौर करने लगता है तब हमारे मस्तिस्क में वही केमिकल रिलीज होते हैं जो चोट लगने पर होते हैं अगर एक व्यक्ति कम बोलता है लेकिन तेजी से बोलता है इसका मतलब है कि बहे एक गोपनी व्यक्तित्व वाला सक्स है जो ज्यादा तर वाते अपने तक ही रखता है दोस्तो अगर आप अपने पसंदीदा गाने को अपना अलार्म बना लेते हैं तो आप उसे ना पसंद करने लगते हैं लोग ज्यादा तेजी से आखें जपकाने लगते हैं जब जूट बोल रहे होते हैं या फिर तनाप में होते हैं बैग्यनकों की माने तो एक मनुष साधी करने से पहले लगवक्त साथ बार प्यार में पड़ता है दोस्तो रोमांटिक मूड में आते ही आपका दिमाग भी कम काम करता है दोस्तो एक बात हमेशा याद रखना आपको सच्चा प्यार करने वाला व्यक्ति कभी भी किसी भी परिश्थिती में आपको अकेला नहीं छोड़ेगा साइकलोजी कहती है एक औरत को कोई पुरुष ज्यादा अट्रेक्टिव तब लगने लगता है जब उस पुरुष को अन्य इस्त्रियां भी देख रही होती है या देख कर मुश्कुरा रही होती है आवाज में भारीपन वाले पुरुषो की तरफ महिलाएं बेहत आकर सित होती है